Hello students, welcome to my YouTube channel. आखिर सीजी व्यापम के द्वारा कंडक्ट कराए हुए exam NursingCGPATBEd 2021 का कब आएगा? क्या परीक्षा का शेड्यूल बहुत जल्द जारी होगा या इन परीक्षाओं में भी पिछले साल की तरह 12वीं परसेंट से ही प्रवेश मिल जाएगा इन कॉलेजेस में और नहीं होंगे ये एग्ज़ाम? तो चलिए आज का न्यूज़ देख लेते हैं और थोड़ा समझते हैं। एंट्रेंस एग्ज़ाम विभागों के प्रस्ताव का इंतज़ार। देखिए, आप सब जानते हैं चार परीक्षा का शेड्यूल जारी हो चुका है। जिस तरीके से मैंने आप लोगों को बताया था वो परीक्षा कौन सी थी, पीटी, पीपीएचटी, पीपीटी और प्री एमसीए का। लेकिन जो अन्य एग्ज़ाम हैं जो कि व्यापम कंडक्ट करवाती है, व्यापम टोटल 11 एंट्रेंस एग्ज़ाम कंडक्ट करवाती है, जिसमें से 7 एग्ज़ाम का अभी तक कोई अता पता नहीं है। और विभाग का कहना है, यहाँ पे आप देखेंगे प्रस्ताव जो है तैयार किए जा चुके हैं, लेकिन कोरोना के बढ़ते मामलों के चलते थोड़ा इंतज़ार किया जा रहा है। जब यहाँ पे ये लाइन लिखी गई है तो आप अभी डाउट पे ही होंगे कि क्या इसका शेड्यूल या एग्ज़ाम शेड्यूल या नोटिफिकेशन जारी होगा या नहीं। बाकी जो 4 एग्ज़ाम्स होने हैं एंट्रेंस एग्ज़ाम, उसका शेड्यूल जारी हो चुका है। 22 अप्रैल से आवेदन भी शुरू होंगे और 17 जून को एग्ज़ाम होने की संभावनाएं हैं। लेकिन क्या जो 7 एग्ज़ाम जिसका नहीं आया है वो एग्ज़ाम्स होंगे या नहीं होंगे, ये आज की डेट पे आपको कोई क्लियर नहीं बता सकता। लेकिन आप 50-50 मान के चलिए, लेकिन आप अपनी तैयारी ज़रूर जारी रखिए। एग्ज़ाम्स हो भी सकते हैं और नहीं भी हो सकते। अगर मान के चलिए एग्ज़ाम्स नहीं होते हैं तो मई में है आपका ट्वेल्थ बोर्ड एग्ज़ाम, उसके बाद ही पूरा प्रोसेस होगा। यानी कि जिस तरीके से 2020 में डिले हुआ था सारा चीज़, वैसी 2021 में भी होगा। क्योंकि जब बोर्ड एग्ज़ाम की परीक्षा ही देर से होगी, रिज़ल्ट देर से जारी होगा और उसी परसेंट के बेस पे आपको कॉलेज में एडमिशन मिलेगा, तो पूरी प्रक्रिया अगस्त सितंबर तक ही शुरू होगी। और अगर व्यापम एग्ज़ाम कंडक्ट करवाता है तो भी इसी तरीके से होगा, क्योंकि जून में ही एग्ज़ाम्स कंडक्ट कराने की डेट्स आई हैं। तो अभी आपको अपने दोनों हिसाब से तैयार करके चलना है। आपको 12वीं के परसेंटेज भी अच्छे लेके आने हैं और आपको इन एंट्रेंस एग्ज़ाम की भी तैयारी करनी है। हो सकता है ये एंट्रेंस एग्ज़ाम हो ऑफलाइन और हो भी सकता है नहीं हो, लेकिन ये सिर्फ और सिर्फ कोरोना पे डिपेंड करता है। और अगर सारी चीज़ें कोरोना पे डिपेंड करती है तो आप अभी कोई भी चीज़ डिसाइड नहीं कर सकते। आपको अपनी प्रिपरेशन जारी रखनी है। एग्ज़ाम्स हो भी सकते हैं और नहीं भी हो सकते, लेकिन एग्ज़ाम्स हुए तो क्या कंडीशन होगी हम मैंने ये आपको बता चुकी हूँ। एग्ज़ाम्स नहीं हुए, 12वीं के परसेंट के बेसिस पे अगर होता है आपका एडमिशन तो भी क्या प्रोसेस होगा, कितना देर होगा, ये भी आपको पता चल चुका है। तो आप दोनों तरीके से अपने आप को रेडी करके रखिए। एग्ज़ाम्स होंगे या नहीं ये आपको अप्रैल लास्ट या मई तक पता चल जाएगा, अगर एग्ज़ाम का नोटिफिकेशन, एंट्रेंस एग्ज़ाम का नोटिफिकेशन आता है तो। बट सारी प्रक्रिया वही सितंबर से ही शुरू होंगी, जिस तरीके से इस साल देरी से शुरू हुई थी 2020 में, उसी तरीके से 2021 में भी वैसी ही प्रक्रिया होगी, अगर एग्ज़ाम हुए तो भी और नहीं हुए तो भी। तो मैं उम्मीद करती हूँ स्टूडेंट्स, इस वीडियो में मैंने जो भी कुछ आपको बताया आपको समझ आएगा और आप लोग के लिए helpful होगा। तो इस वीडियो को ज़रूर लाइक करें। अगर आप इस चैनल में नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ऐसे वीडियोज़ के लिए। Thank you so much for watching.